Momos खाने का असली मज़ा आता है पहाड़ों के बीच में। और आज हम आए उत्तराखंड की वादियों में एक Nepali cafe, Mittu cafe enjoy करने के लिए नेपाली कुजीन और मोमोज खाने के लिए। नेपाली मोमोज के साथ हमने काफ़ी चीज़ें और भी मंगवाई, जैसे चिकन चोलिया। चिकन चोलिया क्या होता है? ये होता है एक टाइप का चिली चिकन डिश नेपाल से, और इसके साथ टेमूर की चटनी, पिकल्ड अचार, खीरा और ये चिवड़ा देते हैं। जिनको नहीं पता चिवड़ा क्या होता है, वो राइस को बीट डाउन करके उसका फ्लैट करा जाता है। और ये टेस्ट में काफ़ी स्पाइसी था। उन्होंने हमसे पूछा स्टार्टिंग में कितना स्पाइसी होगा, मतलब सबसे स्पाइसी ले आओ। फिर हमारा हाल वही हुआ जो अमिताभ बच्चन का इस मूवी में हुआ था। और चिवड़े में कभी कभार कुछ चावल का कंकड़ भी निकला तो ये निकल गया था, तो इनको ये थोड़ी चीज़ देख लेनी चाहिए। तो आप बोलते हो मैं नेगेटिव नहीं बोलता, इसमें थोड़ा मेरे मुंह में कंकड़ निकला तो आपको बता दिए कंकड़ निकला था और हमने ये वीडियो में दिखाया। टेस्ट काफ़ी अच्छा था इसका। Moving on to the next dish जो हमने मंगवाई थी, आलू सड़ी को। आलू सड़ी को एक टाइप का नेपाली आलू अचार होता है। अचार वैसा नहीं है जैसे हम आम का खाते हैं, डिफरेंट जो फ्रेश बनता है और आप खा सकते हो उसको। इसका भी स्वाद काफ़ी अच्छा था और काफ़ी मज़ा आया खा के। उसके हमने मंगवाई वाई वाई सड़ी को। जिनको नहीं पता वाई वाई क्या है, जैसे इंडिया में मैगी फेमस है वैसे नेपाल के अंदर वाई वाई फेमस है। मैगी से काफ़ी अच्छी होती है और it is own by an Indian there, जहाँ पे जाके उन्होंने ये बिजनेस शुरू करा। फिर ये सब खाने के बीच में हमने सोचा थोड़ा बहुत खाना हज़म कर लिया जाए, तो हमने मंगवाई एक फ्रूट बियर। और ऐसे खाने का फ्रूट बियर का टेस्ट अपना अलग ही मज़ा आता है। जो बचपन में पीते हैं, जो मेरे से मिले हैं उनको भी पता है फ्रूट बियर का स्वाद कितना बढ़िया होता है। उसके बाद हमने मंगवाया लैम मोमोज और उसके साथ में जो चटनी ये दे रहे हैं उसको कहते हैं मोमो का अचार। और कितनी बढ़िया फीलिंग कर रखी है, स्पाइसी हर्ब्स, बिल्कुल नेवाड़ी जो कुजीन होती है नेपाल की, मज़ा आ गया। मतलब अगर आप यहाँ पे हो तो ये मोमो ज़रूर ट्राई करना, बड़े अच्छे थे। अब आ जाते हैं थाली पे। तो थाली का मैं आपको एक एक एलिमेंट बता दूँ कि थाली में मैं क्या क्या था। हमने मंगवाई है यहाँ पे थाली, इसके बाद यहाँ पे है टिमूर की चटनी, आ, उसके बाद है आपका घोर का चटनी पिकल्ड वेजिटेबल जिसे घोरा बोल रहे हैं। उसके बाद है घुंटूर, जो है मूली के ऊपर का जो पत्ता होता है ना, उससे बनाया जाता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट है इसका। फिर आलू फ्राइड जो आपको वेजीज जैसे लग रहे हैं वो है। उसके बाद है राई का साग, जो एक लोकल वेजिटेशन है, भी काफ़ी अच्छा था। फिर साथ में है mix vegetable, Nepali style chicken curry, और उसके बाद है मांस की दाल जो बनी है पहाड़ी स्टाइल से, साथ में पापड़ और थोड़ा सैलेड भी दे रखा है। जो बीच में आप बिल्कुल क्लियर से देख रहे हो वो रागी है, और रागी को बॉईल करके उसका पेस्ट बना के इसको ऐसा बनाया जाता है, समथिंग लाइक you know रागी मुद्दे जो कर्नाटका में मिलता है। और इसको खाने का तरीका अलग है। uh, आप हमने पहले सिंपल बाइट ली, उन्होंने बोला फिर आप इसका बाइट तोड़िए, डिप करिए बॉल को ग्रेवी में और फिर खाइए। तो ईमानदारी से बताऊँ, बीइंग अ नॉर्थ इंडियन ना, मुझे रागी जब भी खा रखे या नचनी आप साउथ में बोलते हो तो उसका टेस्ट मुझे पर्सनली नहीं आया। अगर आप आओ, आपका पैलेट मेरे जैसा नॉर्थ इंडियन जैसा है, तो आप यहाँ पे राइस ज़रूर लेना, ये ढीडो जो है वो अवॉइड करना, because आपको फ्लेवर नहीं आएगा। बाकी सब कुछ ठीक था, बट I miss rice की, काश मैं इसका राइस मंगा लेता तो ये थाली का एक्सपीरियंस मेरा और भी अच्छा हो जाता। यहाँ पे हमारा बिल था कुछ अराउंड अट्ठारह सौ रुपये और एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था। तो must visit place in Dehradun to enjoy very good Nepali food.